अगर आप भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आप yono S B I के मदद से बहुत ही आसानी से आप अपने सेविंग अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। तो इसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस करके दिखाने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल से yono S B I के मदद से आप घर बैठे अपना अकाउंट ओपन कैसे करेंगे। अकाउंट ओपन कर लेने के बाद आपको चेकबुक और ए टी एम कार्ड कहाँ से मिलेगा वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप देख सकें। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Bipin और आप देख रहे हैं Technical Bipin. चलिए शुरू करते हैं। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ yono S B I application को आप अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लीजिएगा। दोस्तों ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। आप प्ले स्टोर पर जाकर सर्च करेंगे yono S B I तो वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप वहां से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आप यहां से इसको ओपन कीजिएगा। जैसे ही आप यहां पे क्लिक कर देंगे इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे परमिशन मांगेगा तो आप यहाँ अलाउ कर देंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। एक यहाँ पे ऊपर आपको देखने को मिलेगा एग्जिस्टिंग S B I customer और यहाँ पे आपको नीचे देखने को मिलेगा न्यू टू S B I. तो आप यहाँ नीचे न्यू टू S B I वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आप यहाँ ऊपर ओपन सेविंग अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। एक यहाँ पे ऊपर देखने को मिलेगा विदाउट ब्रांच विजिट और यहाँ पे आपको दूसरा देखने को मिलेगा विथ ब्रांच विजिट। अगर दोस्तों आप यहाँ विदाउट ब्रांच विजिट को सेलेक्ट करते हैं तो आपको वीडियो कॉल के माध्यम से के वाई सी कंप्लीट कराना होगा। अगर दोस्तों आप यहाँ विथ ब्रांच विजिट सेलेक्ट करते हैं तो आपको ब्रांच में जाके वहाँ पे के वाई सी कंप्लीट करवाना होगा। वहाँ से आप अपना के वाई सी कंप्लीट करा लीजिएगा तो वहाँ पे आपको अकाउंट नंबर मिल जाएगा और पासबुक भी आपका मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे दूसरे वाले ऑप्शन पे विथ ब्रांच विजिट पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको ऊपर देखने को मिलेगा अप्लाई now और नीचे देखने को मिलेगा रिज्यूम। तो यहाँ पे बिल्कुल आप नए हैं तो आप यहाँ अप्लाई now पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपसे ई के वाई सी के बारे में पूछा गया है कि आप ई के वाई सी कैसे करना चाहते हैं। अगर दोस्तों आप यहाँ ई के वाई सी आधार कार्ड के माध्यम से करना चाहते हैं तो आप यहाँ पहले वाले पे क्लिक कर देंगे। या फिर दोस्तों अगर आप यहाँ कोई भी ऑफिशियल वैलिड डॉक्यूमेंट से करना चाहते हैं तो आप यहाँ दूसरे वाले पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों ज़्यादातर लोग आधार कार्ड से ही ई के वाई सी कराते हैं तो आप यहाँ पहले वाले पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद तो आप यहाँ नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगा तो आप यहाँ एक बार रीड कर लेंगे। इसके बाद तो आप यहाँ नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देंगे। जो भी आप अपने अकाउंट से मोबाइल नंबर लिंक करना चाहते हैं वो नंबर आप यहाँ पे डाल देंगे।
इसके बाद दोस्तों अगर आप ईमेल आईडी भी डालना चाहते हैं तो आप यहाँ ईमेल आईडी भी डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ नीचे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ ओके पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी सेंड कर दिया जाएगा, तो उस ओ टी पी को आप यहाँ पे डाल देंगे। इसके बाद आप यहाँ नीचे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपसे पेन नंबर का डिटेल्स मांगा जाएगा, तो आप यहाँ पे पेन नंबर डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ ऊपर टर्म्स को एक्सेप्ट कर लेंगे, यहाँ भी आप इसको एक्सेप्ट कर लेंगे और यहाँ पे भी एक्सेप्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने यहाँ पे एक डिक्लेरेशन आ जाएगा, तो आप इसको सही से रीड कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपसे पर्सनल डिटेल्स मांगा जाएगा, तो आपके पास अगर आधार नंबर होगा तो आप यहाँ आधार नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अगर आपके पास वर्चुअल आईडी नंबर होगा तो आप यहाँ वर्चुअल आईडी नंबर पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल देंगे। इसके बाद आप यहाँ से टाइटल सेलेक्ट कर लेंगे, मिस्टर या फिर मिसेज। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम डाल देंगे। इसके बाद आप यहाँ पे अपना मिडिल नेम डाल देंगे। इसके बाद आप यहाँ पे अपना लास्ट नेम डाल देंगे। इसके बाद आप यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि आपका जन्म कहाँ पे हुआ है, तो उस सिटी का नाम आप यहाँ पे डाल देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि कंट्री ऑफ बर्थ, तो आप यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपसे पूछा गया है सीनियर सिटीजनशिप, तो आप यहाँ इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे भी इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको इंटरनेट बैंकिंग का यूजर आईडी और पासवर्ड बनाना होगा। इंटरनेट बैंकिंग का यूजर आईडी पासवर्ड बना के आप इंटरनेट बैंकिंग से ही आप अपने अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ यूजर आईडी बनाएंगे, तो यूजर आईडी आप यहाँ अपने हिसाब से डाल दीजिएगा। यूजर आईडी डाल के आप यहाँ चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक कर दीजिएगा। चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक कर देने के बाद अगर यहाँ पे आपके सामने नोट अवेलेबल लिख के आता है तो इस यूजर आईडी को किसी ने यूज कर लिया है, तो आप यहाँ कोई और यूजर आईडी डाल के आप यहाँ चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक कर दीजिएगा। दूसरा यूजर आईडी डाल देने के बाद अगर यहाँ पे आपका अवेलेबल लिख के आता है तो आप इस यूजर आईडी को यूज कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे अपना एक पासवर्ड बना लीजिएगा। पासवर्ड में दोस्तों आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, पासवर्ड में दोस्तों आपका अपर केस भी होना चाहिए, लोअर केस भी होना चाहिए और स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए और नंबर भी होना चाहिए। आप यहाँ डिस्प्ले पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको पासवर्ड बनाना होगा। तो आप यहाँ से अपना पासवर्ड बना लीजिएगा और उस पासवर्ड को आप यहाँ कंफर्म कर दीजिएगा। यानी दोस्तों जो आप यहाँ ऊपर पासवर्ड डालेंगे उस पासवर्ड को आप यहाँ नीचे कंफर्म कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको एक फोटो भी अपलोड करना होगा। तो अगर आपके गैलरी में फ़ोटो होगा तो आप यहाँ नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
अगर दोस्तों आप यहाँ डायरेक्ट सेल्फी लेके आप अपने फोटो अपलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ ऊपर क्लिक कर देंगे। आप जिस भी तरीके से चाहते हैं आप यहाँ से अपना फोटो सेलेक्ट कर लेंगे। फोटो सेलेक्ट कर लेने के बाद आप यहाँ राइट के लोगो पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपसे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में पूछा गया है तो आप यहाँ से अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कर लेंगे। अगर दोस्तों आप टेंथ क्लास से कम पढ़े होंगे तो आप यहाँ बिलो एस एस सी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा कि आप कितने क्लास तक पढ़े हैं। इसके बाद आप यहाँ पे अपना धर्म सेलेक्ट कर लीजिएगा कि आप हिंदू हैं या फिर मुस्लिम हैं। इसके बाद आप यहाँ से अपना कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा कि आप कौन से जाति से आते हैं और किस कैटेगरी में आते हैं। आप यहाँ से अपने हिसाब से कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आप यहाँ से मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर लीजिएगा कि आप मैरिड हैं या फिर अनमैरिड हैं। इसके बाद यहाँ पे आपसे फादर नेम, मदर नेम, अगर आपका शादी हो गया होगा तो आप यहाँ पे अपना पति का नाम या फिर पत्नी का नाम आपसे यहाँ पे डालने को बोला जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पे ऊपर फादर नेम का टाइटल सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फादर नेम का फर्स्ट नेम डालेंगे, मिडिल नेम डालेंगे और लास्ट नेम डालेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप मदर नेम का टाइटल सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों उनका नाम आप यहाँ पे फर्स्ट नेम डालेंगे, यहाँ पे मिडिल नेम और यहाँ पे लास्ट नेम। इसके बाद दोस्तों अगर आपका शादी हो गया होगा तो आप यहाँ पे अपना पति या फिर पत्नी का नाम आप यहाँ पे डालेंगे। अगर आप वहाँ पीछे अनमैरिड सेलेक्ट किए होंगे तो यहाँ पे आपसे डालने को नहीं बोला जाएगा। इसके बाद आप यहाँ नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपसे ऑक्यूपेशन पूछा जाएगा कि आप काम क्या करते हैं तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अगर यहाँ पे आपका काम नहीं देखने को मिला है तो आप यहाँ अदर पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद अदर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे कि आप काम क्या करते हैं। इसके बाद अगर आप स्टूडेंट होंगे तो आप यहाँ स्टूडेंट पे क्लिक कर देंगे। अगर आपका यहाँ पे भी काम देखने को नहीं मिल रहा है तो सिंपली दोस्तों आप यहाँ अदर प्रोफेशनल पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पे अपना एनुअल इनकम डाल देंगे, यानी दोस्तों आप साल में कितना रुपया कमा लेते हैं आप यहाँ पे डाल देंगे। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपसे नॉमिनी का डिटेल्स मांगा जाएगा तो आप इस अकाउंट के साथ जिनको भी आप नॉमिनी में रखना चाहते हैं उनका डिटेल्स आप यहाँ पे डालेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पे उनका नाम डालेंगे और यहाँ पे आप रिलेशनशिप डालेंगे, यानी दोस्तों उनसे आपका क्या संबंध है आप यहाँ पे डालेंगे। अगर भाई होंगे तो आप यहाँ ब्रदर लिखेंगे, अगर आपका पिता होंगे तो आप यहाँ फादर लिखेंगे। इसके बाद आप यहाँ पे नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे। दोस्तों आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि अगर नॉमिनी का एज अठारह साल से कम होगा तो उनका गार्जियन का भी नाम यहाँ पे लिखना होगा और उनका एज भी आपको यहाँ पे लिखना होगा। अगर नॉमिनी का एज अठारह साल या फिर अठारह साल से ज़्यादा होगा तो यहाँ पे उनका गार्जियन का नाम नहीं लिखना होगा। इसके बाद आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद नॉमिनी का एड्रेस आप यहाँ पे डालेंगे। जिनको भी आप अपने अकाउंट के साथ नॉमिनी में रख रहे होंगे उनका एड्रेस आप यहाँ पे डालेंगे। सबसे पहले ऊपर में विलेज डालेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको पोस्ट ऑफिस और पुलिस स्टेशन डालना होगा। इसके बाद नीचे आप यहाँ पे पिन कोड डाल देंगे। पिन कोड डालते ही यहाँ पे आपका स्टेट ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपसे सर्विसेज के बारे में पूछा गया है कि आप इंटरनेट बैंकिंग से क्या करना चाहते हैं। तो अगर आप इंटरनेट बैंकिंग से फुल ट्रांजेक्शन करना चाहते हैं तो आप यहाँ इंटरनेट बैंकिंग राइट पे क्लिक करेंगे।
इसके बाद आप यहाँ फुल ट्रांजेक्शन पे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे रिसीव एस एम एस alert के बारे में पूछा गया है, तो आप यहाँ यस पे क्लिक कर देंगे। यस पे क्लिक कर देने से आपका ये फायदा होगा कि आपके अकाउंट से जब भी पैसा विड्रॉल होगा या फिर कभी भी पैसा आपके अकाउंट में आएगा तो आपके मोबाइल पे मैसेज आ जाएगा। इसके बाद आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आप यहाँ कार्ड टाइप पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप डोमेस्टिक सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ कार्ड वेरिएंट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे क्लासिक सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपका नाम देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो आपका नाम होगा यही आपके ए टी एम कार्ड पे आएगा। इसके बाद आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ रीड टर्म्स एंड कंडीशन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आप इस टर्म्स एंड कंडीशन को आप यहाँ स्क्रॉल करके पढ़ लेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे पूरा स्क्रॉल कर लेंगे, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी जाएगा, तो उस ओ टी पी को आप यहाँ पे डाल देंगे। इसके बाद आप यहाँ नीचे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। सबमिट पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको एक रेफरेंस कोड देखने को मिल जाएगा। अब इस रेफरेंस कोड के मदद से आप अपने कोई भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नज़दीकी बैंक में जाके आप वहां से अकाउंट ओपन कर सकते हैं। वहां पे जाने के बाद आपसे रेफरेंस कोड मांगा जाएगा, तो आप इस रेफरेंस कोड को दे देंगे। इसके बाद दोस्तों आप वहां पे अपना पैन कार्ड देंगे और वहां पे आप अपना आधार कार्ड देंगे और वहां पे आप फोटो देंगे। वहां पे इतना चीज़ दे देने के बाद आपका दस से पंद्रह मिनट के अंदर आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा और अकाउंट ओपन होने के बाद आपका पासबुक तुरंत ही मिल जाएगा। अकाउंट ओपन होकर पासबुक मिल जाने के बाद आपका ए टी एम कार्ड और चेकबुक दस से पंद्रह दिन के अंदर बाई पोस्ट आपके घर तक आ जाएगा। लेकिन दोस्तों आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ये जो आपको रेफरेंस कोड मिला है, ये रेफरेंस कोड सिर्फ पंद्रह दिन के लिए ही वैलिड है। तो आप यहाँ पंद्रह दिन के अंदर कभी भी आप अपने बैंक में जाके आप वहाँ से अकाउंट ओपन करवा लीजिएगा। सो दोस्तों आप इस तरह से बहुत ही आसानी से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सो दोस्तों I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। सो इसके बाद भी दोस्तों आप लोग के मन में किसी भी तरह का सवाल हो तो दोस्तों कमेंट करके पूछ सकते हैं।